Hello everyone, welcome to Nipun Smartshala channel. उम्मीद करती हूँ सभी स्वस्थ हैं और मस्त हैं। लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक और नई वीडियो। जैसा कि आप सभी को पता है कि मेगा मॉनिटरिंग होने वाली है, तो मेगा मॉनिटरिंग के दौरान कक्षा कक्ष में teacher को किन किन बातों का ध्यान रखना है, यानी कि क्या क्या तैयारी रख के रखनी है वो, और किन किन चीज़ों पर मॉनिटरिंग करने वालों की नज़र रहेगी, इस बारे में हम चर्चा करते हैं और आपको विस्तार से बताते हैं कि वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनका ख्याल आपको अपनी कक्षा कक्ष में रखना है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि आपको हर वीडियो का latest update time to time मिलता रहे। और वीडियो को पूरा देखिएगा। देखने के बाद अगर आपको लगे कि वीडियो आपके काम की है और आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें वीडियो को। और कोई भी क्यूरी है, कोई भी सवाल है, वीडियो की अच्छी लगी, कुछ कमी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। जी, तो सबसे पहले बात आती है क्लासरूम की। तो क्लासरूम वो प्रिंट रिच क्लासरूम होना चाहिए, क्योंकि जब भी कोई भी आपके क्लास में एंटर करता है तो सबसे पहले आपकी क्लास की क्या शक्ल है, क्या हुलिया है, वो नज़र आता है। तो उसके लिए प्रिंट रिच क्लास का होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जो आपकी क्लास को एक अट्रैक्टिव सा लुक देता है कि कोई भी वहाँ पर रुक सके, बच्चे वहाँ ठहर सके। तो प्रिंट रिच स्पेशली कहूँगी मैं FLN क्लासेस के लिए पहली से तीसरी, कि वो क्लासरूम एकदम प्रिंट रिच हो, उसमें हर तरीके की चीज़ें अवेलेबल हों जो बच्चों की कॉम्पिटेंसी से मैच करती हों। इसी तरह छः से आठ में भी और नौ से बारह में भी सेम चीज़ें होनी चाहिए। FLN क्लास की बात करूँ तो निपुण हरियाणा की दक्षता सूची के पोस्टर्स जो सभी स्कूलों में अवेलेबल हैं तो वो चिपके हुए होने चाहिए। अगर नहीं है तो आप अपने ब्लॉक कोऑर्डिनेटर या डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर से या फिर बीओ ऑफिस से कांटेक्ट करके वो मंगा लीजिए और अपने क्लासरूम में लगवा लीजिए, या आप स्कूल हेड को बोल दीजिए ताकि वो उनसे कांटेक्ट करके आगे वो पोस्टर अवेलेबल करवा ले अपने स्कूल के लिए। चार्ट्स होने चाहिए, चार्ट्स जो बच्चे की कॉम्पिटेंसी है उनसे रिलेटेड चार्ट्स होने चाहिए, जो भी टॉपिक आप पढ़ाते हैं उनसे रिलेटेड। इसके बाद उसमें कुछ स्लोगन्स के पोस्टर होने चाहिए या फिर चार्ट्स होने चाहिए, जैसे निपुण है तो निपुण से रिलेटेड स्लोगन्स हों, उनके कुछ लोगोज़ हों। अगर हम बात करें छः से आठ में तो उड़ान प्रोजेक्ट, उनसे रिलेटेड कोई लोगो हो, स्लोगन हो, उनसे आधारित कोई भी किसी भी तरीके का कोई चार्ट हो, वो पेस्ट हो।
इसके बाद बात करते हैं टीएलएम की। तो आपकी क्लासरूम में चाहे वो पहली क्लास हो चाहे वो बारहवीं क्लास हो, क्लास में लो कॉस्ट टीएलएम ज़रूर हो। लो कॉस्ट टीएलएम आप सभी जानते हैं इस बारे में, एक किफ़ायती टीएलएम जो बच्चों को पढ़ाने में मदद कर सके, बच्चे उसे सीख सके, ऐसी टीएलएम क्लास में ज़रूर हो। रीडिंग कॉर्नर बना हो बच्चे के लिए कि कुछ बुक्स ऐसी रखी जाएं। आपके पास एनबीटी की बुक्स आती हैं और भी अलग-अलग तरह की books time to time department आपको अवेलेबल कराता रहता है, तो आप उसके लिए एक कॉर्नर सेट कर लें क्लासरूम में ताकि वहाँ पर वो बुक्स रखी जाएं। और हो सके तो आप एक रस, अगर रूम में कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर रीडिंग कॉर्नर बनाया जा सके तो एक रस्सी लीजिए, दीवार के एक सिरे से दूसरे सिरे पर बांध कर उसके ऊपर किताबें लटका दीजिए। उसके बाद एक बुक कॉर्नर या workbook कॉर्नर होना चाहिए। एक ऐसा कॉर्नर, एक टेबल सी मोस्टली स्कूलों में अवेलेबल रहती है, तो उसके अंदर आप अपनी क्लास के बच्चों की workbook रखें। पहली से लेकर आठवीं तक सबके पास workbook है, तो अपनी workbook को वहाँ पर अच्छे से रखें ताकि कोई भी देखना चाहे तो वहाँ से उठाए और उसे आराम से देख सके। इसके बाद टीएलएम कॉर्नर होना चाहिए जहाँ पर सारी टीएलएम रखी गई हों। टीएलएम की तरफ ध्यान दे ज़रूर दीजिएगा कि कोई भी टीएलएम आपकी बैग के अंदर पैक ना हो। कोई भी बैग दिखना ही नहीं चाहिए आपकी क्लासरूम में, आपके ऑफिस रूम में, आपके स्टोर रूम में तो हो सकता है, बाकी किसी जगह पे भी कोई भी बैग ना दिखे कि आप ये ना कहें उनको कि हम तो बैग में से निकालते हैं और फिर यूज़ कर लेते हैं। कोई ऐसी जगह रख लीजिए जहाँ पर टीएलएम ओपन में रखी हो और बच्चा आराम से उनको यूज़ कर सके। और टीएलएम को प्रतिदिन अपनी activity में शामिल करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि बच्चे मन के सच्चे होते हैं। अगर आपने ऐसा किया कि जिस दिन मेगा मॉनिटरिंग हो रही है और उस दिन आपने खोल के रख लिया और उन्होंने बच्चों से पूछ लिया क्या ये टीएलएम का प्रयोग रोज़ होता है, तो बच्चे अपना वही जवाब देंगे जैसा उनको रोज़ नज़र आता है। बैग फ्री टीएलएम किट्स, तो ये मैंने आपको बता ही दिया कि बैग फ्री टीएलएम किट्स कैसे हैं। workbook को लेकर एक बात मैं और कहना चाहूँगी, पहली से आठवीं की जो workbook है उनको लेकर कि workbook प्रॉपरली चेक होनी चाहिए। उनके ऊपर आप साइन करें, नीचे डेट डालें अच्छे से, हर बच्चे की workbook प्रॉपरली चेक हो। और उसके बाद उनका जो पीछे ट्रैकर दिया गया है आपको teacher मैनुअल के अंदर, वो उस ट्रैकर पर ज़रूर भर दीजिएगा। वो ट्रैकर खाली बिल्कुल मत रखिएगा, क्योंकि यही दो चीज़ें workbook और ट्रैकर को लेकर चेक करी जाएंगी। और ट्रैकर को प्लीज़ सोच समझ कर भरिएगा। बच्चे को आता है तो भरिए, नहीं आता तो उसको पार्शली फिल कर दीजिए या फिर ब्लैंक छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर भरा है तो वो क्वेश्चंस ज़रूर करेंगे। अगर क्वेश्चन किया और बच्चे को नहीं आया, या फिर हमने उसको फिर कोई एक्सक्यूज़ दिया कि बच्चा नहीं आता है या फिर पढ़ता नहीं है, तो वो हमारे लिए एक नेगेटिव पॉइंट हो जाएगा। इसलिए ज़रा ध्यान से उसको भरिएगा।
इसके बाद स्किल पासबुक की एक बात करूँ तो मैं, स्किल पासबुक हर बच्चे की भरी होनी चाहिए पहली से आठवीं तक की। भरी भी हुई होनी चाहिए और उस पर पेरेंट्स के सिग्नेचर ज़रूर होने चाहिए, क्योंकि स्किल पासबुक वो ज़रूर चेक कर रहे हैं। और स्किल पासबुक कहीं और नहीं, आपकी क्लासरूम में होनी चाहिए, ताकि जब भी वो मांगे आप उन्हें निकाल कर दिखा सके। इसके बाद स्टूडेंट होममेड कार्ड्स या लेटर। अब जैसे टाइम टू टाइम अलग अलग तरह की एक्टिविटीज़ आती रहती हैं, जिसमें से हम बच्चों को कार्ड्स बनवाने के लिए कहते हैं या फिर लेटर लिखने के लिए बोलते हैं। जैसे अभी हमारे प्राइमरी सेक्शन में रक्षाबंधन को लेकर लेटर लिखना आया था। होममेड कार्ड्स भी बनते हैं बच्चों के, तो वो और आप क्लासरूम में अपनी एक्टिविटीज़ को लेकर बच्चों से जो कार्ड बनवाते हैं, जब आप teacher मैनुअल उठाकर देखेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें कुछ ऐसी activity दे रखी है जिसमें बच्चे कुछ बनाएँगे और अपना एक कॉर्नर बना लेंगे और उसके अंदर वो पेस्ट करते हैं। तो ऐसे कोई भी कार्ड्स हैं या फिर लेटर्स बच्चे ने बना रखा है, कुछ अलग अलग तरह की activity, उनके लिए आप एक अलग स्पेस रखें ताकि सामने से आने वाले को वो चीज़ें नज़र आ जाए। इसके बाद आप अपना ध्यान रखेंगे क्लासरूम को लेकर कि क्लासरूम साफ़ हो। क्लासरूम के ऊपर अगर ऊपर कोई भी अलमारी है, साइड में कुछ भी है, तो उसके ऊपर धूल मिट्टी ना जमी हो, क्योंकि हमारी ईंटों की भी बनी हुई वो अलमारी होती है तो उसमें सफाई कम होती है। तो प्लीज़ अपने स्वीपर को या फिर किसी को भी कहकर उसकी अच्छे से सफाई करा लीजिए। अगर उसके ऊपर कोई दरी वरी पड़ी है या कुछ एक्स्ट्रा सामान पड़ा है तो उन्हें निकाल कर साफ़ करवा लीजिएगा। आपके स्कूल क्लासरूम के जो बोर्ड के ऊपर डेट टाइम ज़रूर मेंशन होना चाहिए। इसके साथ प्राइमरी क्लास ध्यान रखें कि अभी अभी एक बाल वाटिका से लेकर तीसरी क्लास तक का एक टाइम टेबल विभाग ने शेयर किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो उस टाइम टेबल का प्रिंट निकलवा कर, रंगीन प्रिंट निकाल कर अपने बोर्ड के साथ में ज़रूर चिपका लीजिएगा। इसके बाद बात करते हैं lesson plan and teacher diary की। तो लेसन प्लान सभी अपना ज़रूर बना लीजिएगा। हाँ, प्राइमरी सेक्शन के लिए लेसन प्लान ऑलरेडी उनके workbook में मेंशन है, क्या करना है कैसे करना है, वो अपनी teacher डायरी ज़रूर मेंटेन करें। बाकी क्लासरूम के लिए यानी कि छठी से लेके बारहवीं तक के सभी टीचर्स अपना लेसन प्लान ज़रूर बनाएं, क्योंकि लेसन प्लान आप लोगों के लिए मैंडेटरी है। teacher डायरी, आपकी teacher डायरी प्रॉपरली मेंटेन होनी चाहिए, प्रॉपरली उसके ऊपर साइन होने चाहिए हेड के। अगर अभी तक आपने नहीं कराया है तो अपने हेड के साइन करवा लीजिए। और आज जब से आप ये वीडियो देख रहे हैं उसी दिन से डेली आप अपने स्कूल हेड के साइन कराएँ। ये नहीं है कि एक बार में इकट्ठा करा लें, जितना पॉसिबल हो सकता है तो डेली के डेली अपने स्कूल हेड से साइन कराकर उसके ऊपर डेट ज़रूर डलवा लीजिएगा।
इसके बाद अगर आपने क्लासरूम में ग्रुपिंग नहीं कर रखी है, पहली से आठवीं तक की, ये लिए मैंडेटरी है कि अगर आपने अपने क्लासरूम में ग्रुपिंग नहीं कर रखी है बच्चों की तो ग्रुपिंग कर लीजिए। ग्रुपिंग बच्चों के जो भी उनकी क्लासरूम की परफॉर्मेंस है या टेस्ट आप वीकली ले रहे हैं, उसके आधार पर उनकी ग्रुपिंग करके अपने रजिस्टर में मेंटेन ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ग्रुपिंग उनका एक की पॉइंट है जिसे वो चेक कर रहे हैं। इसके बाद activity क्लासरूम ऐसे आप अरेंज करेंगे, इस तरह से आप उस दिन प्लान करेंगे। उस दिन क्या रोज़ ही प्लान करना चाहिए आपको, ऐसा मैं तो ये कहूँगी कि activity ज़रूर शामिल हों उसमें। आप बच्चों को activity कराएँ, कोई भी नया टॉपिक अगर आप उस दिन शुरू कर रहे हैं तो आप उसको एक activity के थ्रू शुरू करें। तो कुछ इस तरीके की activity आप ज़रूर प्लान कर लीजिएगा। एक है टेस्ट रिपोर्ट। आपने अब तक वीकली टेस्ट जितने भी लिए हैं, वीकली लिए हैं या फिर जो भी आप बीच में टेस्ट ले रहे हैं, उनका एक प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन कर लीजिएगा। रजिस्टर में आपने जो भी बना रखा होगा अब तक, उम्मीद करती हूँ सबने बना रखा होगा, उसके अंदर आप बच्चे का नाम लिख कर, क्लास लिख कर और जिस डेट पे आपने वो टेस्ट लिया है और उस कॉम्पिटेंसी का या फिर उस टॉपिक का नाम लिखकर आप एक रजिस्टर मेंटेन कर लीजिएगा और उसमें बच्चे की टेस्ट की जो परफॉर्मेंस है वो ज़रूर लिख दीजिएगा और उसके आधार पर आप बच्चों की ग्रुपिंग करेंगे कि ये बच्चा इस ग्रुप में है, एक ग्रुप में है, एक बच्चा ग्रुप दो में है, या फिर आप तीन ग्रुप बना रहे हैं तो आप जैसे भी बनाएँ उस हिसाब से आप उनकी ग्रुपिंग ज़रूर करें। इसके बाद बात करते हैं हमारा मिड डे मील, जो एक की फैक्टर का काम कर रहा है हमारे लिए इस मेगा मॉनिटरिंग के दौरान। एमडीएम का जो भी आपका अगर उस दिन राशन बनेगा वो आपके शेड्यूल के अनुसार बनना चाहिए, ना कि ऐसे ही आप बना दें। उम्मीद करती हूँ सभी शेड्यूल के अनुसार ही बनाते हैं, लेकिन थोड़ा सा उस दिन ध्यान रखा जाए कि वो शेड्यूल के अनुसार ही बने। एमडीएम बनाते समय आप प्रॉपर हाइजीन का ध्यान रखें, साफ़ सफाई का ध्यान रखें। जो कुक आ रहे हैं आप उन्हें इंस्ट्रक्शन दें कि वो अपनी ड्रेस में ही आएँ। बर्तन जो हों आपके उनको अच्छे से साफ़ करवा लीजिए। अगर पतीले कहीं से जले वले पड़े हैं या फिर ढंग से साफ़ नहीं हुए हैं, एक बार उनको अच्छे से साफ़ करा लीजिएगा। ग्लव्स अगर पॉसिबल हैं तो ग्लव्स दीजिएगा, ग्लव्स नहीं है तो हमारी फ़ीमेल जो कुक हैं वो प्लीज़ अपने सर को कवर करने के लिए जो कैप आती है एक पतली सी, जैसे हमारे ग्लव्स आते हैं उस ऐसे ही शावर कैप की तरह या फिर ऑपरेशन कैप की तरह कैप आती है, वो ज़रूर ले लीजिए ताकि आपके बाल जो हैं वो सारे उसमें कवर हो जाएं। इसके बाद हैंड वॉश, हैंड वॉश ज़रूर रखा जाए।
कुक के लिए भी कि कुक खाना बनाने से पहले अपने हाथों को ज़रूर साफ़ करें। बच्चों के लिए भी कि वो जब खाने के लिए आए तब वो अपने हाथ साफ़ कर लें उससे और खाना खाने के बाद अपने हैंड वॉश करके ज़रूर जाएँ। इसके साथ ही आप उनका सीटिंग अरेंजमेंट भी ज़रूर देखेंगे। सीटिंग अरेंजमेंट में आप ये देखेंगे कि प्रॉपर बच्चे बैठ रहे हैं, प्रॉपर उनके बैठने के लिए दरी बिछाई गई है, वो जगह साफ़ की गई हो। उसके बाद खाना शुरू करने से पहले आप एक अच्छी सी छोटी सी दो मिनट की या फिर एक मिनट की प्रेयर ज़रूर करवाएँ बच्चों को कि हम अन्नदाता को शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि हमें वो खाने के लिए दे रहा है। तो एक छोटी सी प्रेयर को अपने इस शेड्यूल में ज़रूर शामिल करें और खाना खाने के बाद बच्चों के हैंड वॉश करने के लिए भी ज़रूर कहें उन्हें। ये उनके रूटीन में डाल दीजिएगा कि थोड़े दिन बाद उनको, एक दो दिन बाद उनको रूटीन में आ जाएगा, तो ये उनसे ज़रूर करवाएं। और, और खाना खाने के बाद और हैंड वॉश के बाद बच्चे प्रॉपर लाइन से अपनी क्लासरूम में चले जाएं। अगर वो खेल रहे हैं तो वो खेलते रहें, जैसा भी आपका शेड्यूल रहे वो। आफ्टर स्कूल ओवर, जब स्कूल ओवर हो जाए तो प्लीज़ बच्चों को क्लासरूम से जब वो बाहर आएँ तो एकदम धक्का मुक्की करते हुए ना आए, एक प्रॉपर तरीके से लाइन से वो क्लासरूम से बाहर निकले और इसी तरीके से दरवाजे से और गेट से बाहर जाएं, ताकि एक सुचारू रूप से एक डिसिप्लिन स्कूल में नज़र आए।